हेलो ट्रेडर्स, आज की ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या था, at the end of the day में हमारा पीएनएल क्या रहा, और सबसे इंपॉर्टेंट बिना सेटअप के आज मैंने किस तरीके से ट्रेड किया। बिल्कुल मैंने बिना सेटअप के आज ट्रेड किया और वो मुझे पता था कि बिना सेटअप के मैं ट्रेड कर रहा हूँ, बट क्यों मैं आपको कहता हूँ कि मार्केट में चार्ट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चार्ट is supreme, setup तो बस एंट्री एग्जिट के लिए होता है। इसे हम डिटेल के अंदर समझेंगे तो पहले पीएनएल पे चलते हैं और फिर बाद में चार्ट को समझेंगे किस तरीके से बाइंग के अंदर मार्केट जा सकता था और सेलिंग के अंदर मार्केट किस तरीके से आया। तो आप देख सकते हैं आज के दिन का जो है पीएनएल है छब्बीस सौ रुपये और सिर्फ जो है नॉर्मल मैंने एक लॉट पर जो, तो आज इसे हम डिटेल के अंदर समझेंगे तो पहले पीएनएल पे चलते हैं और फिर बाद में चार्ट को समझेंगे किस तरीके से बाइंग के अंदर मार्केट जा सकता था और सेलिंग के अंदर मार्केट किस तरीके से आया। तो आज के दिन का पीएनएल जो है छब्बीस सौ रुपये है और सिर्फ पचास क्वांटिटी पे मैंने ट्रेड किया है। आप देख सकते हैं दो सौ बाईस पे एंट्री हुई है और दो सौ चौहत्तर के आसपास मैंने इसको एग्जिट किया था। नॉर्मली देखा जाए तो मेरा जो प्रॉफिट होता है नॉर्मली मैं अस्सी पॉइंट हंड्रेड पॉइंट इतना कैप्चर करता हूँ, बट क्यों आज मैंने सिर्फ 50 पॉइंट पर ही एग्जिट कर दिया मार्केट के अंदर, इसके पीछे का भी लॉजिक है। बट ओवरऑल देखा जाए तो ये भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट है, पॉइंट कैप्चर किए हैं। चार्ट के अंदर चलते हैं और डिटेल के अंदर बात करते हैं कि किस तरीके से आज की ट्रेड एग्जीक्यूशन हुई। तो जब मार्केट मॉर्निंग के अंदर गैप ओपन हुआ तो मेरा व्यू क्लियर था कि मुझे बाइंग साइड के अंदर जाना है, ठीक है, क्योंकि मार्केट का ट्रेंड कंटिन्यू प्रीवियस दो तीन दिनों से कंटिन्यू अप था। मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, अब यहाँ पर ओपन होते हुए मार्केट इन सेलर्स के स्टॉप लॉस को टारगेट कर सकता था और कंटिन्यूशन में जा सकता था। यहाँ पर आपको साइकोलॉजी समझना है। मेरा व्यू था बाइंग साइड का, बट मैंने बाइंग नहीं किया। क्यों? क्योंकि बाइंग का कुछ बिहेवियर तो दिखना चाहिए, मार्केट में कोई सेटअप तो बनना चाहिए, मार्केट में चार्ट उस तरीके से क्रिएट होना चाहिए कि बाइंग साइड में दिखे। ये सिर्फ हाई क्रॉस करने से मार्केट के अंदर बाइंग का सेटअप नहीं बन जाता है। मार्केट यहाँ पर कोई भी बाइंग का सीन नहीं दिखाया। और हुआ क्या कि ये जो सेलर्स हैं इन्होंने अपनी पोजीशन छोड़ी नहीं मार्केट के अंदर। पहली रेड करना बनी तो इनका मार्केट के अंदर व्यू क्लियर हो गया कि मार्केट एक अच्छा खासा क्लोजिंग देगा तो मार्केट के अंदर वो अपनी पोजीशन को एग्जिट करेंगे। ये चीज़ें भी आपको चार्ट के अंदर डिटेल के अंदर समझना बहुत ज़रूरी होता है। तो मार्केट में उनकी पोजीशन एग्जिट नहीं हुई तो मार्केट नीचे की तरफ आ गया। अब बाइंग का मेरा व्यू था तो मुझे बाइंग बाय ऑन डिप बिल्कुल नहीं करना था। मार्केट एक अच्छे खासे लेवल में ओपन होकर के प्रीवियस डे के हाई एंड लो की रेंज के अंदर वापस आ गया। अब यहाँ से बाइंग के अंदर कन्वर्ट होना not possible, और अगर होता भी है तो यहाँ पर आपको क्या सोचना चाहिए कि एटलीस्ट कंफर्म तो करे प्राइस। ये जो रेजिस्टेंस इंट्राडे का रेजिस्टेंस क्रिएट किया है, कम से कम प्राइस उस रेजिस्टेंस के पास में आए, क्लियर करे। अगर इस रेजिस्टेंस को टेस्ट करता है that is a strength sign, market यहाँ से स्ट्रेंथ शो करेगा, then it can go up. तो मार्केट ने क्लियर ही नहीं किया कि मार्केट ऊपर जाएगा, मार्केट कंटिन्यूशन में आया, सपोर्ट क्रिएट कर रहा है यहाँ पे, देखो ये सपोर्ट सबको दिख रहे हैं, वापस ब्रेकडाउन कर दिया, पुल बैक आ रहे हैं, वापस ब्रेकडाउन कर दिया। यहाँ तक आते आते मुझे क्लियर हो गया मार्केट की ऊपर की तरफ बिल्कुल नहीं जाने वाला है, मार्केट नीचे की तरफ क्लियर है कि मार्केट नीचे की तरफ जाएगा। अब ये देखो ये सपोर्ट है, मार्केट इनको कितना बार टेस्ट कर चुका है, ये सपोर्ट बहुत ज़्यादा वीक हो चुके हैं। तो अब यहाँ पर क्लियर भी हो चुका है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाने की स्ट्रेंथ बिल्कुल नहीं है, अदरवाइज मार्केट बाइंग एरिया के अंदर ओपन हुआ यहाँ से जा सकता था, इवन ब्रेकडाउन किया यहाँ से कंटिन्यूशन में फिर वापस जा सकता था इनको टेस्ट करके, बट मार्केट ने कंप्लीट वीकनेस दिखाई। तो यहाँ पर बाइंग का थॉट खत्म। अब जो है मार्केट को अगली चाल किस तरीके से हमें चलना है, मार्केट ने सपोर्ट पर आया, सपोर्ट टेस्ट कर दिया, वीकनेस का पहला साइन।
मार्केट अब सपोर्ट के पास में, अब देखो ब्रेकडाउन करके, अब मैं चाहता तो यहाँ पर ब्रेकडाउन के अंदर भी सेल कर सकता था। ज़्यादातर लोग यही करते हैं और रिटेल ट्रेडर की सबसे बड़ी मिस्टेक ये होती है। आप इसको सेटअप के भी कह सकते हैं कि मेरा सेटअप है, ब्रेकडाउन सेटअप है, बट मैंने उसके अंदर क्यों नहीं किया और क्यों मैंने आज एंट्री यहाँ पर की, यहाँ पर जाकर के एंट्री की, बिल्कुल एग्जैक्ट यहाँ पर एंट्री की और समवेयर अराउंड यहाँ पर आते आते मैंने ये जो वापस रिवर्सल आने लगा यहाँ पर जाकर एग्जिट किया। इसके पीछे लॉजिक क्या था कि ये सपोर्ट बहुत टेस्टेड हो चुका है, मार्केट को ऊपर जाना था तो मार्केट यहाँ से जा सकता था, क्लियर कर दिया बाइंग में नहीं जाएगा। अब ये जो सपोर्ट है मार्केट, इन्होंने भी ये क्लियर कर दिया कि ये अब सपोर्ट टूटेंगे, मार्केट नीचे की तरफ जाएगा। तो जैसे ही इन सपोर्ट को टेस्ट किया तो मेरा व्यू क्लियर है कि मार्केट नेगेटिव में जाएगा। पुल बैक आए, अब पुल बैक के अंदर एंट्री क्यों की? सिंपल लॉजिक, बड़ी रेड कैंडल हाई टच किया नहीं, मतलब सेलर्स एग्रेसिव हैं। एक भी रेड कैंडल का हाई वापस क्रॉस कर रहा है नहीं, बड़ी रेड कैंडल वापस हाई क्रॉस कर रहा है नहीं, मतलब सेलर्स यहाँ पर बहुत अग्रेसिव हैं, मार्केट में एक भी रेड कैंडल का हाई क्रॉस नहीं कर रहा। अगर मैं ब्रेकडाउन पर एंटर करता हूँ, यहाँ पर जिन्होंने ब्रेकडाउन पर एंटर किए वापस पुल बैक में उनको एग्जिट करवा दिया, वापस जो भी यहाँ पर ब्रेकडाउन के अंदर इन्होंने यहाँ पर एंटर किए वापस पुल बैक के अंदर इनको निकलवा दिया। तो ये चीज़ें ये प्राइस मैं बार बार देख रहा था और मेरा माइंड क्लियर हो गया कि अगर मैं ब्रेकडाउन के अंदर एंट्री की मैंने गलती से भी, तो मार्केट हंड्रेड परसेंट मुझे पुल बैक के अंदर निकाल देगा। और ये देखो वापस डीप पुल बैक कितना है, ये देखने में नॉर्मल लग रहा है बट कम से कम साठ पॉइंट चालीस पॉइंट मिनिमम इतने हैं। तो मार्केट में मेरा डायरेक्शन क्लियर हुआ, जैसे थॉट प्रोसेस क्लियर हुआ इमीडिएटली मैंने यहाँ पर स्टॉप लॉस डाला, इसी पुल बैक के अंदर एंट्री किया, बहुत छोटा स्टॉप लॉस था यहाँ पर और इमीडिएटली मार्केट ने इतना बड़ा टारगेट दे दिया। इसको एग्जिट करने का भी कारण क्या था, मैं चाहता तो इसको और होल्ड कर सकता था, बट मार्केट में जब भी सपोर्ट्स ब्रेकडाउन या फिर रेजिस्टेंस ब्रेकआउट पर बहुत बड़ी कैंडल्स बन जाती हैं, मार्केट वापस रिवर्सल स्टार्ट हो जाता है, वापस पुल बैक जो है डीप पुल बैक्स आने स्टार्ट हो जाते हैं। ये देखो इतने डीप पुल बैक आए, इसीलिए मैंने ये जो रेड कैंडल क्लोजिंग करने का स्टार्ट हुआ तभी मैंने इसको यहाँ पर एग्जिट कर दिया। अब प्राइस को नेक्स्ट तरीके से यहाँ पर समझो कि मार्केट इंट्राडे का ट्रेंड नेगेटिव है। अब मैंने एग्जैक्ट अगर बताऊँ तो यहाँ पर मैंने बाइंग का प्लान था इस पॉइंट पे, बट हुआ क्या, क्योंकि प्राइस जो है खुद अपने आप में बताने लग जाता है। अगर आप चार्ट को रीड करते हो, चार्ट खुद बताने लग जाता है कि नीचे की तरफ जाएगा या फिर नहीं जाएगा। मार्केट किस तरीके से वीकनेस और स्ट्रेंथ को दिखा रहा है। इवन इतनी बड़ी कैंडल्स बन रही है फिर भी मुझे क्लियर था कि मार्केट यहाँ से रिवर्सल करेगा और ऊपर की तरफ जाएगा, क्योंकि ये चीज़ें जो मैं आपको एडवांस चार्ट रीडिंग के अंदर डिटेल में बताता हूँ कि किस तरीके से मार्केट ट्रेंड कंटिन्यू करता है, ट्रेंड रिवर्सल जो है उसका साइन कैसे देता है, मार्केट वीकनेस और स्ट्रेंथ कैसे दिखाता है, ट्रैप करेगा भी तो उसके एडवांस पॉइंट क्या होते हैं, मार्केट के अंदर कैसे शो करता है, तो मार्केट मल्टीपल कंफर्मेशन भी आपको कैसे देता है। सारा खेल चार्ट रीडिंग का है। अगर आपको इसको समझ गए, सेटअप सिर्फ एंट्री एग्जिट के लिए है, मार्केट में सेटअप सिर्फ बच्चों का खेल होता है। अगर आप प्राइस को रीड करना सीख गए तो मार्केट ऑटोमेटिकली आपको पैसा देना शुरू कर देगा। अगर आपने यहाँ पर डिटेल के अंदर प्राइस को ऑब्जर्व किया होगा तो मेरा एंट्री पॉइंट समवेयर अराउंड यहाँ पर था और यहाँ देखोगे आप तो मार्केट यहाँ से जब मार्केट यहाँ पर आया तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक इतना मोमेंटम इतना फास्ट किया और ऑप्शन का प्रीमियम देखो तो मैं 340 पे शॉर्ट करने जा रहा था, मार्केट इमीडिएटली 314, 310 इतना जो है प्रीमियम डिके हुआ इमीडिएटली। तो मार्केट बहुत फास्ट मोमेंटम किया। इस इतने फास्ट मोमेंटम में मैं एंट्री नहीं कर सकता और कोई भी नहीं कर सकता। एंट्री पॉइंट मिस हुआ कोई बात नहीं, सेकंड ट्रेड मिस होगी। At the end of the day में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी मार्केट के अंदर देखने को मिली, बट हमारा काम है जहाँ पर भी हमारा सेटअप बने, अगर सेटअप नहीं बन रहा है और चार्ट क्लियर है, मार्केट के अंदर डायरेक्शन क्लियर है, तो मैं आपको हमेशा कहता हूँ डायरेक्शन क्लियर है तो वहीं पर रिस्क लेना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेटअप ज़रूरी नहीं होता, रिस्क लेना इंपॉर्टेंट होता है अगर मार्केट के अंदर डायरेक्शन क्लियर है। मुझे डायरेक्शन क्लियर दिखी, मुझे दिख रहा है मार्केट जो है हाई भी क्रॉस नहीं कर रहा, क्लियरिटी है, बट वहीं पर रिस्क लेना ज़रूरी है सही जगह पर। ब्रेकडाउन के चक्कर में आप हमेशा लॉस करोगे, पुल बैक के अंदर मार्केट निकाल देगा और फिर जो है फिर वापस बाद में जाकर के मोमेंटम करेगा। एक पॉइंट और यहाँ पर आप सीखो कि मार्केट आज के अंदर तो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल था, बट मार्केट क्या होता है कि फर्स्ट हाफ के अंदर जो मार्केट बिहेवियर होता है, ज़रूरी नहीं है कि मार्केट सेकंड हाफ के अंदर भी मार्केट सेम बिहेवियर करे। मार्केट अगर सेलिंग के अंदर फर्स्ट हाफ के अंदर जा रहा है तो ज़रूरी नहीं है कि सेकंड हाफ के अंदर भी कंटिन्यू करे। सेकंड हाफ के अंदर रिवर्सल भी आ सकता है और कंटिन्यूशन में भी जा सकता है। वो प्राइस रीडिंग कैसे कर सकते हैं, हर चीज़ को डिटेल के अंदर मैंने एडवांस चार्ट रीडिंग के अंदर आपको बताया है, वहाँ पर आप जाकर के इसको सीख सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए आपका थैंक यू.